जैहिन साथियों, Mechanical Engineer से मेरी request है, special appeal है आप जैसा कि title में देख रहे होंगे Best Currents Up for Mechanical Engineers How to Crack तो सबसे पहले मैं बात करूँगा इस vacancies में diploma बीटिक दोनों के लिए freshers के लिए experience के लिए सारे लोगों के बात किया अब नहीं तो कभी नहीं आपके पास 4-5 options इसमें है जहां पे आप freshers, diploma और बीटिक के एस्परेंट्स मौका all over India के लोग apply कर सकते हैं सबसे पहले मैं आप लोगों से ये discuss करना चाहता हूँ कि बीटिक के लिए देखो दोस्तों, बीटिक के लिए जो इसमें all over India के लोगों के लिए तो freshers के लिए सबसे अच्छा मौका है UPPSC Polytechnic Lecture का Around 238 वेकेंसी हैं जहां पे all over India के लोग apply कर सकते हैं freshers apply कर सकते हैं और applications farm ongoing है अगर इसमें आपने selections नहीं लिया तो बहुत दिक्टत हो जाएगे best job है आप लोगों को मैं बताऊंगा कैसे crack करना इसको दोस्तों दूसरा, डिप्लोमा के लिए दोस्तों इसमें NHPC है NHPC डिप्लोमा के लिए best है दोस्तों freshers apply कर सकते हैं, आज ओपर इंडिया के लोग apply कर सकते हैं और applications ongoing हैं दोस्तों अगर लिए आपने डिप्लोमा किया है और आप mechanical ब्रांच के हैं एक साल का कम से कम आपके पास experience है इसमें आपके पास सबसे बड़ा मौका है दोस्तों IUCL में आप चाहो तो IUCL की प्रप्रेशन्स करो आपके लिए best option होगा दोस्तों लेकिन एक साल का experience आपके पास होना चाहिए नेक्स अगर मैं बात करूं mechanical के लिए एक और मौका है दोस्तों एक ज्याद रखेगा UPR जहां पर आज ओपर इंडिया की जोग apply कर सकते हैं एक ज्याद रखेगा उसमें भी कोई भी हमारा अब अब इस बात उसके farms खतम हो चुके हैं तो अब उसकी preparations करने हैं दोस्तों वहां पर आपको पता freshers अप्रेशिजबर थे एक आपका अभी अभी 36 गड के लोगों के लिए दोस्तों 36 गड इस्टेट पावर कार्पोरेशन्स में सबसे जरूरी है कि आपको पहले यह पता होना चाहिए कि भाइक इन वेकेंसी का exam pattern क्या होगा देखो मैं आपको बताओ इन जनरल बात करूंगा टेक्निकल कोस्टेंस आते हैं और non-technical नॉन टेक्निकल में कोस्टेंस कौन कौन से सब्जेक्ट से आएंगे याद रखेगा most of the subjects जगहों पे reasoning general awareness एक जगह पे दो जगहां पे quant आएंगे यह portion तो आपको तयार करना किस लेबल पर तयार करना है दोस्तों याद रखेगा SSC जगह पे reasoning और general awareness बाकी mechanical के इस टेक्निकल में कौन कौन से subject important है मैं chronological order में बता रहा हूं सोम, FM, thermodynamics, IC, RAC, power plant, HMT, theory of machine, machine design, production, material science, and आपका industrial engineering देखो यह सारा आपका part आता है दोस्तों thermal का part यह complete आप thermal के नाम से जानते हो thermal and it's applied science हर examination में सोम का अच्छा खासा वेटेश होता है यह सारी चीज़े तो यह हमारी subject है और इनको किसी भी examination के लिए पढ़ना है दोस्तों तो आपको एक बार concept के लिए दोस्तों बहुत जरूरी है आप PhD कर लो concept तयार करो, practice करो और आपका revisions करो आपके concept preparations के लिए दोस्तों best job जो भी है जैसे NHPC है NHPC की live interactive classes applications भी चल रही है आप 12 बज़े हमसे जूट सकते हैं UP Polytechnic lecture की classes आपकी दोस्तों mechanical engineers के लिए चार October से batch start होने वाला है तो आप उसको enrolled कर सकते हैं BTEC experience जहां पे आपको complete इसके technical subject as well as reasoning as well as Hindi as well as general awareness कराते जाएगा एक चल ज्याद रखेगा तो यह चार October से ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग बैस्ट आप लोगों के लिए concept preparations के लिए बहुत अच्छा होगा तो अगर आपको यह subject पता चल गया और आपको inspect इन सारे examination, UPPSC का मैंने syllabus आपको बता ही दिया, NHPC का syllabus मैंने आपको बता दिया, अब इन सब की questions की practice कहां से करना है अगर आपको concept तयार हो गया, तो mechanical के लोगों को 5 बजे मेरे साथ जुड़ना है daily, mechanical के core subject 5 बजे पढ़ाता हूँ, और free में यह बिल्कुल आपसे कोई चार्ज नहीं है दोस्तों, और यह questions की practice करने के लिए free में at least आप लोग जरूर जुड़िए दोस्तों, एक हम 7 बजे daily mechanical क के लिए बढ़ाते हैं दोस्तों, सोम और FM, कौन ऐसा teacher होगा दोस्तों, YouTube पे जो दो घंटे daily free में बढ़ा रहा है, mechanical के लिए, questions के practice करा रहा है, और यहां तक की बच्चे करते हैं sir, कि आप class में जो बढ़ाते हो, indirectly questions paper में वही आता है आपका, questions के मेरे YouTube sessions को आप लोग बहुत ही seriously जीजिएगा, उसको dedicated तरीके से तयारी करिए, आपके preparations देके selections तक मैं आपकी साथ हूँ दोस्तों, बहुत nominal amount में दोस्तों, आप इन सारे batches को enrolled कर सकते हो, by the code आप याद रखेगा Y201, आप पे जाईए, आप Y201 code यूज़ करिए, आपको यहां पे 78% का आप में पड़ेगा, और UP Polytechnic Lecture का batch around आपको 278 और आप जब बाकी क्या नाम है, यह selection batch करोगे तो आपको 2425 रुपे पड़ेगा, जिसको join करना, join करिए, बाकी आप mechanical से समबंदी सभी examination के त्यारी करना चाहते हैं, तो आपको mechanical की live class, testories, video course, e-book, सारी चीज़े चाहिए दोस्तों, upcoming live process भी चाहिए, तो mechanical engineering का महापेक, आप 12 महीने का join करते हैं, तो round आपको 37 सोग पड़ेगा, और 6 महीने का आपको 31 सोग पड़ेगा, 31, 32 सोग पड़ेगा, तो आप जोग जा करके join करिए, join करते हैं, यही code use कर सकते हैं, Y201, तो crack करने के दोस्तों, applications पे मेरे साथ concept sessions पे जरू best way होगा, crack करने के दोस्तों, totally dependent होजाईए, लग जाईए, एक तम dedication के साथ, 6-7 घंटे daily self study करिए, 4-5 घंटे हमारे साथ connect हुए, उससे ज़र्दा कुछ नहीं चाहिए, यही होता है best way आपको crack करने का, right, तो thank you, thank you as friends, उमीद करते हैं, आप अच्छे होंगे, बिंदास आपने preparation करिए, आपके preparation में हमेशा साथ हैं, इसी तरह के relevant information के लिए दोस्तों, channel को subscribe करके, regular हमारे साथ बने रहे हैं, और आपको किसी भी तरह की support की जरूँथ है, वीडियो की नीचे comment section में drop करिए, हम आपको हर तरह का support देंगे, दोस्तों, बाकी batches की link हमने वीडियो की न comment section में लखवातिया है,